नमस्कार भायों बेनों एवा मेरे प्यारे मित्रों मैं आज आप सभी को विशेश लाइन धन रेखा के विश्में मैं बताऊंगा यह हाथ पर कहा मौझूद होती है यह जो मैंने डार्क मार किया हुआ है यहाँ पर यही आपकी धन रेखा होती है यही जो है हाथ में सबसे मे तो पुन धन रेखा मानी जाती है पूरुष अपने राइट हैंड में देखें और जो महिलाय है वो अपना लेफ्ट हैंड में देखें अगर यह रेखा बिल्कुल साफ सुत्री है यह लाइफ लाइन है आपकी यह ब्रेन लाइन है यह जो इसके पास में से निकल रहा है औ मिडिल फिंगर तक जा रही है। यह आपका शनी का पर्वत होता है, यह आपके भागे का दरवाज़ा होता है। यहां तक जा रहा है तो देखा गया है कि उनका जो मनी से संबंद कोई उनको प्रॉब्लम नहीं रेता। हमेशा अच्छा उनके पस धन रेता है। महालक्षमी का अच्छा आशिवाद रहता है इनके पास कभी धनकी कोई कमी नहीं होती हाँ परन्तु अगर इसमें कोई दोश लग जाए या कोई प्रॉब्लम जैसा कुछ निशान हो जाए जैसे कि एक्जामपल हम बताते हैं कि जैसे अगर आपके जीवन रेखा में से देख आपको धन से रिलेटेट कोई बहुत ज्यादा परशानी रहेगी या मतलब यह धन की रेखाओं में अगर इस प्रकार का दोश हो रहा है या फिर इस प्रकार का क्रोस का निशान आ रहा है इस प्रकार से इस प्रकार यहां अगर क्रोस का यह क्रोस का निशान बहुत परबाद ही होगा परन्तु अगर यह आपके हाथ में बिल्कुल अगर साफ सुथरी है बेडिल फिंगर के जो परवत है मतलब यहां सनी के परवत तक साफ सुथरी पहुच रही है जाते जाते यह पतली हो रही है तो यह सबसे अच्छी निशानी है धन रिखा की ऐसे लोगों धन के मामले में और अन्य मामलों में भी भागिशाली पाये गए हैं अब दूसरा हम बताते कि अगर आपकी यही रिखा अगर जाकर के बटवारा हो इसका कुछ इस प्रकार से जैसे मैंने बनाया है अगर त्रिशुल बन जाए या कहें कुछ इस प्रकार वाय का निशान ब वो तीन हो चार हो पाँच हो दो हो ऐसा बहुत अच्छा माना गया ऐससा देखा गया है कि इन लोगों के पास धन कमाने का माध्यम एक से जादा होता है इनके जीवन में एक से ज़्यादा इस्तरोथ होते हैं धन कमाने के तो अगर यह आपका जाकर के सेकेंड फिंगर पर बतलब यहां पर जाकर के यह परवत पर जाकर जितनी रेखा है विभाजित हो जितनी रेखा है बने जितनी रेखा है तीन चार निकले तो यह बुरा चीज नहीं होता है यह बहुत अच्छा माना जाता है भगवान की असीम क्रेपा होती है आपके उपर यह सबसे अच्छा मा इन्हें कभी भी धन से रिलेटेट परशानी नहीं होती साथी साथ इन्हें सुख सम्रिद्धी आनन्द भी मिलता है इनका जीवन बहुत आनन्द में होता है मित्रो अब देखी कि अगर आपके जीवन रेखा में से कोई रेखा निकल कर यहां तक पहुच रहा है चाहे वो यहां से निकले या यहां से निकले या बीज में से निकले मतलब जीवन रेखा जो है आपके उसमें से कहीं से भी अगर यह रेखा निकले तो यह भी बहुत अगर आपने यह रेखा है तो आप अपने आपको बहुत भागेशाली समझे और यह लोग में देखा है कि यह जो चाहते हैं हमेशा इन्हें आसानी से मिल जाता है और अगर यही रेखा शुक्र परवत से निकले इस प्रकार से या फिर कहें कि चंद्रमा के परवत से कोई रे हो तो इनकी साधी के बाद इन्हें अच्छा भागेशाली मिलता है मम्मी इनकी माता जी इनके लिए बहुत भागेशाली होती है बेटी का है या जो भी इस्तरी है इनके लिए बहुत भागेशाली देखा गया है अगर लड़की के हाथ में भी यह मोजुद है तो पाया गय यह बहुत अच्छा यह सब होता है और नीचे मेरा कॉंटेक्ट नंबर दिख रहा होगा अगर आपको हाथ अपना एनलाइज मुझसे करवाना हो तो इस नंबर पर जरूर कॉंटेक्ट करें सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर ले अपने जीमेल अकाउंट से इसमें एक पोस्ती रहेगा